Hello friends, cooking with Varsha में आपका स्वागत है। मैं Varsha pawar आज लेकर आई हूँ फ्रेंड्स आपके लिए मज़ेदार अचार की रेसिपी। तो यहाँ पे अचार हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार, जो कि खाने में वाकई बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो हमने कैसे बनाया है मूली, गाजर और हरी मिर्च का अचार, तो चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर हमने लिए हैं तीन से चार गाजर ले ली हूँ मैंने, जिन्हें अच्छे से धो ली हूँ। मूली को भी अच्छे से धो लिया है और इसी के साथ हमने एक नींबू लिया है और कुछ हरी मिर्च ली है। तो हरी मिर्च मैंने यहाँ पे तीखी वाली ली है। इन सबको अच्छे से धो के अब हम इसके छिलके हटा लेते हैं। तो इसके छिलके हटा के हम क्या करेंगे, इसे लंबे लंबे पीस में कट कर लेते हैं, मूली, गाजर को और हरी मिर्च को। तो इन इन तीनों को हमने अच्छे से कट कर लिया है और यहाँ पे जो एक नींबू लिया था ना, उसका रस मैंने निकाल लिया है। तो अब हमें क्या करना है कि सबसे पहले जीरा, एक चम्मच के लगभग जीरा तवे पे डालना है और उसी के साथ एक चम्मच हमें खड़ा धना लेना है और एक चम्मच हमने सौंफ ली है और कुछ सात से आठ हमने काली मिर्च ली है। तो इन सबको हम रोस्ट कर लेते हैं और आधी चम्मच से भी कम हमने मेथी दाने लिए हैं। मेथी दाने हम यहाँ पे कम इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा करेंगे ना तो क्या कड़वा लगेगा अचार हमारा। तो अब इस सबको हम अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। और हम, हमने क्या किया फ्रेंड्स, इसमें राई के दाने नहीं रोस्ट किए क्योंकि हमने पहले से ही करके पीस के रखे हैं, तो वो मैं इसके साथ में नहीं डाल रही हूँ। और अब इसे मिक्सी जार में डाल के अच्छे से बारीक पीस लेते हैं, दरदरा सा थोड़ा। इस तरह से हमें देखिए इसे दरदरा सा पीस के तैयार रखना है। और ये यहाँ पे राई के दाने भी मैंने पहले से ही रोस्ट करके पीस लिए थे इस तरह से। तो ये कंप्लीट है, इससे मैंने इसके साथ में नहीं से रोस्ट किया है। और अब यहाँ पे इस कटोरी की सहायता से हमने एक कटोरी के लगभग सरसों का तेल लिया है। और तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तो उसे कुछ देर के लिए ठंडा करने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो हमारे सूखे मसाले थे ना वो मिक्स कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर, आधी चम्मच के लगभग हमने लाल मिर्च कस, आ, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है। और इसी के साथ हम तीन चम्मच के लगभग नमक डालेंगे। नमक अगर फ्रेंड अचार में अच्छा रहता है ना तो हमारा अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है, काफ़ी टाइम तक चलता है अचार। तो नमक में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। तेल हल्का सा ठंडा हो गया है तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चुटकी भर हींग डाल देते हैं। और जब हींग अच्छे से हो जाए ना इसमें तो ये सूखे मसाले सारे डाल देते हैं। तो इस तरह से हमने सारे मसाले इसमें ऐड कर दिए हैं और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे नींबू का रस। और गैस को हमने बंद कर दिया है फ्रेंड्स, गैस हमारा बंद है। और बस अब इसमें हम गाजर, मूली और हरी मिर्च मिला देते हैं, अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो इस तरह से देखिए हम इसे मिक्स कर देते हैं। अगर आप चाहें तो बारीक पीस भी कट कर सकते हैं मूली, गाजर, हरी मिर्च के, लेकिन लंबे वाले हमने किए हैं। आप चाहें तो इसे छोटा भी रख सकते हैं। और इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद में जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा ना तो इसे एक कांच की बरनी में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं।
ये देखिए, इस तरह से अच्छे से अचार को हमने मिक्स कर लेना है और ये अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब इस बर्नी में मैं निकाल देती हूँ अचार को। ये अचार फ्रेंड्स कम से कम एक महीने के लगभग, दो महीने भी ये चल सकता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। इस तरह से बनाएंगे तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। दो से तीन महीने आप आराम से इसे खा सकते हैं। और ये देखिए बनके तैयार हो गया है बढ़िया वाला चटपटा सा खट्टा वाला हमारा अचार। कैसा लगा है फ्रेंड्स आपको अचार का वीडियो, ये आप मुझे बताइए। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स। अगली रेसिपी में मैं आपके साथ फिर से मिलती हूँ। तो ठीक है, बाय।